वालो उन विल्कम फ्रेंट्स आज कि ए वीडियो टैली प्राइ早ई प्राइम की है और टैली फ्राइम में बैलेंससीट, थोड़ा साम देखेंगे आज, सरका केना था बैलेंससीट के बारें मताइए तो यह देखते हैं यह balance sheet पर आ चुके हम B press कर देंगे keyboard से tally के main menu यानि की gate of tally पर आतर के आपको B press करना है आपको यह धियान रखना है balance sheet देखने से पहले कि entries इसमें हुई हो पहले की 2-4-5 महिने 10 महिने में तभी आपको balance sheet में चीज़े दिखाई पढ़ेंगे अगर आप यह चीज़े entries पास नहीं की हैं आपने तो आपको वो चीज़े balance sheet में दिखाई पढ़ेंगी नहीं और आपको बहुत दिक्कत हो जाएगी तो balance sheet में entries तभी दिखाई पड़ेंगी जबकि आपने कुछ entries की होटेली में चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर देखिए liability एक column बना हुआ है और दूसरे side में बना हुआ है asset liability का मतलब होता है जिम्मेदारी और asset का मतलब होता है संपत्ति अब हम यहाँ पर fix asset और current asset की बात कर लेते हैं थोड़ा सा ठीक है तो यहाँ पर fix asset पर जैसे ही आता हूँ यह दिखिए यह fix asset है ठीक है एंटरफेस करता हो तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा hero bike और laptop तो माल लीजे कभी कभी क्या होता है कि जो company का मालिक होता है वो बोलता है कि हमें fix asset क्या क्या हमारे है उसका detail दे दो तो आपको यहीं पर आना है balance sheet पर आएंगे यहाँ पर आपको fix asset का यह मिल जाएगा ठीक है और यहाँ पर आ करके alt के साथ p press कीजेगा जैसे alt के साथ p press करेंगे और enter press करेंगे तो यह window open होगी इस तरह से और i button press कर दीजेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ fix asset और यह दोलों तरफ की पूरी detail print होगा यह लेकिन हमें क्या चाहिए हमें यह चाहिए कि क्या-क्या fix asset है हमारे पास fix asset का मतलब जो fix संपत्ती हमारे पास है उसकी बात कर रहा है तो यह कहां से आएगी तो इसके लिए आपको enter press कर देना fix asset पर आके अब देखिए यह दोलों दिखाई पड़ आ है तो आपको करना क्या है अब alt के साथ p press कीजे औ enter press कर दीजे और i button press कर दीजे देखिए fix asset की पूरी detail आ गई है यहाँ पर तो यह आपके पास fix asset मौझूद है आप देख सकते हैं यह 1 April 2020 से लेके 2 July 2020 तक की यह detail है तो यहाँ पर देख सकते हैं यह fix asset मौझूद है हमारे पास ठीक है अब यहाँ पर alt के साथ f2 press करेंगे और enter enter press करेंगे 14 2020 से लेके 31 32 तो यहाँ पर आ करके इसको 21 करते हैं आप enter press करते हैं तो अब यह पूरी detail 2021 तक की दिखाई पड़ रही है आपको ठीक है अब यहाँ पर fix asset देखते हैं तो fix asset तो वैसे वही रहेगा क्योंकि यही दोनों हमने रखा था और इसका भी print निकालेंगे तो same वही इसी तरीके से print निकाल जागा same ही print है आप देख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर इस तरीके से हैं तो यह fixed asset का आप print निकाल के इस तरीके से दे सकते हैं अब उन्होंने पूछा current asset क्या क्या है तो current asset में देखे sundry data cash in hand bank account और other जो चीजे हैं वो आती है